के भरे। ये बगल में मैं आप ला स्मरण दिलाना चाहता हूं, टाटा जमशेद टाटा आरिस बैला गाड़ी में राजनांदगांव ले और केस वहां के आदिवासी भाई मन ला ये जिन राजहरा के जिन खदान है तेला हम ला दे दे, वहां का आदिवासी मन की सरकार ला हमन दे सकता, लेकिन निजी हाथ में हमन नहीं देन। और ओकर बाद उन्नीस सौ पचपन में पंडित जवाहरलाल नेहरू भिलाई इस्पात संयंत्र शुरू करीस और ये खदान ला वहां का आदिवासी मन सौंपिस। वही प्रकार से एन एम डी सी जिन बैलाडीला खदान है तो देश के निर्माण में काम आते, लेकिन दुर्भाग्य मोदी और डबल इंजन के सरकार वो जिन खदान है तेरह नंबर के ओला मो, मोदी जी और रमन सिंह दोनों मिल के अडानी दे दी से। दंतेवाड़ा के आदिवासी भाई मन, दंतेवाड़ा संगवारी मन, हमार सरपंच मन ओकर विरोध करीस। दीपक भाई साथ में रिसे, देती कर्मा साथ में रिसे, सब बस्तर के हमारे जनप्रतिनिधि मन के ये निजी हाथ में नहीं जाना चाहिए। और आज मोला बताते हुए प्रसन्नता होते कि आप मन के लड़ाई और congress के सरकार दोनों मिलके ये डबल इंजन के सरकार जन अडानी दे खदान आज वापस करवा दे हैं। पिछले अगस्त महीना वापस हुए। और ये मंच के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं, बस्तर के साथी मन मैं प्रणाम करना चाहता हूं। दोनों जगह प्रधानमंत्री गए हुई, आज तक के वो इलाका बंद नहीं हुए, लेकिन मोदी जी नगर नार ला बेचबे निजी हाथ में देबे तो बस्तर के साथ ही भी तोर साथ नहीं दे। और तीन अक्टूबर के पूरा बस्तर बंद। एक और बस्तर के सब साथी मल्ला मैं हृदय से धन्यवाद देता हूं कि भले हमन कमजोर हन, प्रधानमंत्री बहुत ताकतवर है, लेकिन यदि बात यदि सम्मान में आ जाए तो टकराए बर हमन नहीं छोड़न। और बता दें बस्तर के साथी कि हमन ये नगर नार ला बिकन नहीं दन। और ये मंच के माध्यम से प्रियंका जी और शैलजा जी की उपस्थिति में पूरा हमारे मंत्रिमंडल के साथी है, विधायक साथी मन है, जनप्रतिनिधि और संगठन के मन है, नगर नार ला हमन बिकन नहीं दान। ये बात ला समझ ले मोदी जी बहुत की ये बस्तर करे नगर नार है, तेल उठा के तो लेके नहीं सकते हैं, लेके ही केवल स्टील प्लांट ला बस्तर करे, लेकिन एक बार भी नहीं कही कि ये निजीकरण नहीं होए, ये अडानी या उद्योगपति के हाथ में नहीं जाए, एक बार भी नहीं बोली। और मैं ये मंच के माध्यम से कहना चाहता हूं, विधानसभा में पूरा विधायक साथी मन या मंत्री साथ हमारे संगवारी मन विधानसभा में पारित करी कि नगर नार बिकना नहीं चाहिए, यदि ते नहीं चला सकत तो राज्य सरकार ला दे दे, हम चला लेबो। भिलाई स्टील प्लांट में बहुत जन इंजीनियर मन हावे हमर, अनुभवी इंजीनियर मन है, ओकर मन के माध्यम से स्टील प्लांट ला चलवा लेबो। लेकिन वाह मोदी जी, उद्घाटन करे झूठ बोल के चल दे, जैसे दो करोड़ रोजगार मिली झूठ बोले, जैसे पंद्रह लाख रुपया सबके खाता में आए झूठ बोले, जैसे किसान के आए ले दुगुनी हुई के, के झूठ बोल के गए। और आजकल वो धान खरीदी में मैं खरीदता हूं कैसे भाई, कहते झूठ बोली भाई। वो दिन खड़गे जी आए तिनके से झूठों का सरदार है। अब वो नगर नार के बारे में झूठ कोई कांग्रेसी के हाथ में नहीं बिकना था। और हमन तो लेबे नहीं करना भैया, हमन तो जनता पर खोलवा था। नेहरू जी से लेके राजीव जी और मनमोहन सिंह जी तक जब का सार्वजनिक उपक्रम बनाए वो देश भर बनाए हैं। लेकिन देश के जन संपदा है, जो नेहरू जी से लेके मनमोहन सिंह जी जब का सार्वजनिक उपक्रम बने हैं वो बेचे काम कोनो करा थे तो एक आदमी है, कौन हवे? जोर से बोलो। और खरीदत कौन है? और जोर से बोलो। देश जाना था। एक तरफ देश के निर्माण करने वाला संगठन है और दूसर तरफ बेचने वाला मन के। और आए के बाद का आएगी थे हमन वो हमार हाथ में नहीं आन देना, हमन तो भाई देश भर चाहत हन। आदिवासी जमीन दे है ताकि बस्तर के लोगन मन ला रोजगार मिले, एकर बर दे है, एकर बर नहीं दे है कि अडानी और बड़े उद्योगपति के हाथ में जाए और आरक्षण के लाभ मत मिले। सार्वजनिक उपक्रम रही हमारा अनुसूचित जाति के, जनजाति के, पिछड़े वर्ग के, ई डब्ल्यू एस के सब ला आरक्षण के लाभ मिली, महिला मन ला आरक्षण के लाभ मिली। लेकिन यदि निजी हाथ में चल दी तो आपके हाथ में कुछ नहीं आने वाला। वही पाए के बस्तर के साथ ही मन बंद के आह्वान करे, हम ओकर समर्थन करें। आज हमारी जो सरकार है निरंतर आम जनता के विकास और उन्नति पर काम करत है। आप सब प्रियंका जी ने सुनना चाहत हो, मैं बहुत ज्यादा देर तक के आपके बीच में नहीं रहना चाहूं, लेकिन जब आए हो तो कुछ बात बोल के जाऊं। राजेश तिवारी कुछ और यहाँ के विधायक मन कुछ मांग करे है तो घोषणा भी कर देता हूं, ठीक नहीं का? तो सबसे पहले टांकापारा में महानदी में पुल निर्माण, दूसरा जतका स्थानीय भाषा है हमार, जैसे सरगुजा में सरगुजिया है, कोड़ूक है, ये तरफ हमार हल्बी है, गोड़ी है, भतरा है, मुरिया है, मारिया है, कुछ बंगाली बंग, बंगाली समाज के मन है, सबके स्थानीय भाषा में जिन्हें हम पढ़ाई शुरू करें, शिक्षक के भी नियुक्ति करबो।
आदिवासी पुस्तकालय की स्थापना एकर मांग है। कांकेर के नरहरपुर सड़क चौड़ीकरण शीघ्र पूर्ण कराया जाए, बजट में स्वीकृत है। अंतागढ़ से छोड़ा गांव घोड़ा गांव अंजाड़ी मार्ग में पुल निर्माण और अभी जैसे मेडिकल कॉलेज ला इंदिरा जी के नाम से ओकर स्मृति में ला ओकर नामकरण करें। इंदिरा जी के आदिवासी ऊपर बड़ा प्रेम और कारण से यहाँ साथी मन मांग कर रही से भाई मनोज मंडावी वो समय उपाध्यक्ष रही से, भाई राजेश तिवारी, ये सब मिलके मांग कर रही से ये मेडिकल कॉलेज है तो इंदिरा जी के नाम से होना चाहिए। आज मोल प्रसन्नता है, आज पखांजूर के साथी मन आए हैं, वहां के कृषि महाविद्यालय है तेनोला इंदिरा जी के नाम से रखे के मांग करे, मैं ओकरो घोषणा करा था। एक दो बात हो कि छत्तीसगढ़ में राज्य पा, पावर कंपनी अंतर्गत एक अप्रैल दो हज़ार चार अथवा इसके उपरांत नियुक्त लगभग दस हजार कर्मियों के लिए लागू नवीन अंशदायी पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना लागू करने की भी घोषणा करता हूं। हम तो ओल्ड पेंशन स्कीम में पहले लागू कर दे रहे हैं, लेकिन पावर कंपनी है एकरों में यूं घोषणा करा था। और वही प्रकार से वर्तमान में सीधी भर्ती के उपनिरीक्षक सड़सठ परसेंट, पदोन्नति के उपनिरीक्षक तैंतीस परसेंट है। बेहतर पदोन्नति के उद्देश्य से पदोन्नति का अनुपात बढ़ाकर चालीस प्रतिशत किया जाता है। इसे भविष्य में एक सौ पच्चीस से अधिक आरक्षकों, प्रधान आरक्षकों, सहायक उपनिरीक्षकों के प्रत्येक श्रेणी को इसका लाभ मिलेगा। मैं बहुत ज्यादा उस समय नहीं लेते हुए कांकेर में कांग्रेस के साथी मन के बहुत इच्छा रही से कि प्रियंका जी यहाँ आए, इंदिरा जी के पोती जगदलपुर तो गए रही से, कांकेर में भी बहुत मांग रही से। आज आप सब जन मांग करे रहे, प्रियंका जी आपके बीच में आए, आपसे बात करें, तो मैं आप सबसे निवेदन करना चाहता हूं कि जोरदार ताली बजाओ और नारा लगाओ, दोनों हाथ उठा के, कांग्रेस पार्टी, मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी, राहुल गांधी। आप नारा लगाओ प्रियंका जी के आज तक के तुम्हारी ताली बजते रहना चाहिए, नारा लगते रहना चाहिए। तैयार हो? Priyanka Gandhi जिंदाबाद, Priyanka Gandhi जिंदाबाद, Priyanka Gandhi जिंदाबाद। तुम ताली बजाते रहो। आदरणीय प्रियंका दीदी आए हैं, हम सबको संबोधित करें। आदरणीय प्रियंका जी।
सब भैया बहनी दीदी दाई मनला जौहर, श्री भूपेश बघेल जी, सुश्री कुमारी शैलजा जी, श्री चरणदास महंत जी, श्री टी एस सिंहदेव जी, श्री दीपक बैद जी, श्रीमती फूलो देवी नेताम जी, श्री कवासी लखमा जी, श्री राजेश तिवारी जी, श्री लखेश्वर बघेल जी, श्रीमती सुभद्रा सलाम जी, आप सबका भी आज इस सभा में बहुत बहुत स्वागत। congress के सभी नेतागण, सरकार के सभी मंत्रीगण, मेरे कार्यकर्ता बहनों और भाइयों, आप सबका भी इस सभा में बहुत बहुत स्वागत। यहाँ मौजूद सभी सरपंच, पार्षद, जिला पंचायत सदस्य, अध्यक्ष और महापौर, विधायक, मंत्री, सभी का बहुत बहुत स्वागत। आप सबको बहुत बहुत नमस्कार। मां कांकेश्वरी जी की जय, मां शिवानी जी की जय, छत्तीसगढ़ महतारी जी की जय। आज यहाँ खड़े हुए हमें उन महापुरुषों की याद आती है जिन्होंने हमारी आजादी की लड़ाई लड़ी। ये धरती स्वतंत्रता सेनानी इंद्रू केवट जी, सुखदेव पातर हलबा जी और कंगलू कुम्हार जी की है। ठाकुर राम प्रसाद पोटाई जी की धरती है, जिन्होंने संविधान सभा के सदस्य होने के नाते बाबा साहेब के साथ पिछड़ों और वंचितों के अधिकार दिलाए। ये पंचायती राज का सम्मेलन है। महात्मा गांधी जी के से लेकर राजीव गांधी जी तक पंचायती राज का जो सपना था उसको साकार करने का कार्य congress ने किया। तैंतीस प्रतिशत महिला आरक्षण पंचायतों में भी congress पार्टी की सरकार ने किया। देखिए, जैसे बघेल जी ने कहा, एक समय था जब जनप्रतिनिधि की संख्या बहुत कम थी, तो उससे क्या होता था कि जितने निर्णय लेने थे वो सब एक जगह केंद्रित हो जाते। वही पांच हजार लोग पूरे देश के लिए छोटे से छोटे से बड़ा सा बड़ा निर्णय ले सकते थे। तो कई ऐसे कार्य होते थे जिनको होने में बहुत समय लगता था। कई ऐसे कार्य भी होते होंगे जिनकी जरूरत ही नहीं थी, कई ऐसे कार्य होते थे जिनकी जरूरत थी लेकिन समय लगता था, दिल्ली जाना पड़ता था या रायपुर जाना पड़ता था या कहीं और आपके जिले में जाना पड़ता था अगर गांव का कार्य होता था।
तो जब पंचायती राज की बात हुई तब मंशा ये थी कि लोकतंत्र को जन जन तक पहुंचना चाहिए। इसका मतलब है कि जो गांव का विकास है, जो गांव का कार्य है, उसका निर्णय गांव में ही होना चाहिए। आज आप सब यहाँ बैठे हैं, आप सब जमीनी कार्य जमीनी लोग हैं। सबसे ज्यादा अच्छी तरह कौन जानता है कि गांव की जरूरतें क्या हैं, गांव के विकास के लिए क्या अच्छा रहेगा, कौन सा काम पहले करना चाहिए, किसकी ज्यादा जरूरत है, ये आप सब जानते हैं और आपसे बढ़कर कोई नहीं जानता। आज आपके हाथों में सत्ता है, आज पैसा सरकार आपके हाथों में भेजती है ताकि आप ये निर्णय ले सकें और गांव में आप खुद काम करा सकें। तो ये छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि लोकतंत्र की नींव, इस देश की जितनी भी व्यवस्था है उसकी नींव आज पंचायतों में, गांव में, नगर पालिकाओं में है। तो आपकी जो जिम्मेदारियां हैं वो बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं और मैं जानती हूं कि इन जिम्मेदारियों को आप बहुत निष्ठा के साथ पूरा करते हैं। यहाँ पे लिखा है छत्तीसगढ़ सरकार भरोसे की सरकार। भरोसा करते हैं आप इस सरकार में? जोर से बोलिए, करते हैं? क्यों करते हैं? हाँ, देखिए, भरोसे को बनने में समय लगता है। भरोसे के को बनने में ये होना जरूरी है कि आपको दिखे। आप किसी के साथ दोस्ती भी कर लो, नई नई दोस्ती है, एकदम भरोसा नहीं बनता, समय लगता है। कहीं आपको कोई समस्या आ गई आपके घर में, उस दोस्त ने मदद कर ली तो भरोसा बनना शुरू होता है। कहीं सबने आपके बारे में कुछ गलत कह दिया, उस दो वो दोस्त खड़ा हो गया, उसने कहा नहीं वो ऐसा नहीं है, मेरा दोस्त है, तो आपका भरोसा बनता है कि नहीं। तो सरकार के साथ भी अनुभव से ही भरोसा बनता है। और अनुभव किस चीज का होता है? निष्ठा का होता है। आप देखते हैं कि यह सरकार हमारे लिए काम कर रही है, क्या इस सरकार के लिए जनता सर्वोपरि है कि नहीं? क्या इस सरकार में ऐसे मंत्री हैं, ऐसे लोग हैं जो सबसे पहले अपना फायदा देखते हैं या सबसे पहले जनता का फायदा देखते हैं? और जब आपको अपने अनुभव से पता चलता है कि हाँ, हमारे गांव में काम हो रहा है, हमारे नगर में काम हो रहा है, प्रदेश का निर्माण हो रहा है, हमारी कोई समस्या होती है उसके हल के लिए कार्य हो रहा है, तभी आपका सरकार में भरोसा बनता है। तो आज अगर छत्तीसगढ़ की congress की सरकार में आपका भरोसा है, तो ये इस वजह से है कि छत्तीसगढ़ की जो congress की सरकार है वो congress की एक बहुत पुरानी परंपरा को आगे ले रही, आप बढ़ा रही है। कैसे? आप तो जानते ही हैं कि मेरे परिवार का आपके साथ एक बहुत पुराना रिश्ता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी यहाँ स्वतंत्रता संग्राम के दौरान आए, उसके बाद भी वो पूरे प्रदेश के कोने कोने तक उन्होंने दौरा किया, आपके पास आए, आपकी समस्याओं को समझा। इंदिरा जी उन्नीस सौ बहत्तर में बस्तर में आई थी, शायद आपने भी एक फोटो देखी हुई थी हुई होगी जिसमें वो नाच रही हैं कुछ आदिवासी बहनों के साथ। तो आपको याद है कि मेरे पिता और मेरे मेरी माता जी भी काफी बार बस्तर आए, आपके घरों में गए, गांव में गए, आपकी समस्याओं को समझने की उन्होंने कोशिश की। और सिर्फ मेरे परिवार के सदस्यों ने नहीं, लेकिन congress के जितने भी नेता रहे उन्होंने हमेशा ये प्रयास किया कि आपको समझें, आपकी समस्याओं को समझें और गहरी तरह से उनको सुलझाने की कोशिश करें। इसीलिए आपका भरोसा, आपका रिश्ता मेरे परिवार के सदस्यों से बना, congress पार्टी से बना और आज congress की सरकार से बना है। आपको पता नहीं होगा शायद कि जब मेरी दादी इंदिरा जी यहाँ आई थी तब स्वामी आत्मा आत्मानंद जी से उन्होंने कहा था कि हम यहाँ का विकास कराएंगे और यहाँ के बच्चों को शिक्षित कराएंगे। तो आप ये इस इस बात का मिसाल कि congress पार्टी की पुरानी परंपरा को आज कायम रखने का काम हमारी सरकार कर रही है, यही मिसाल है कि इंदिरा जी ने उस समय कहा था, भूपेश बघेल जी आज कर रहे हैं। स्वामी आत्मानंद जी के नाम से जिले जिले में नए विद्यालय खोले हैं। यहाँ मैं स्टॉल में गई तो मैं कुछ बच्चों से मिली, कितना गर्व होता है, मुझे गर्व होता है, आपको तो और भी गर्व होता होगा कि यहाँ के बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। किसी ने नीट का की परीक्षा पास की है, किसी ने जी की परीक्षा पास की है। तो आपको कितना गर्व होगा कि आज जो आपके प्रदेश में सरकार है वो आपको आगे बढ़ाने का काम कर रही है। आज बस्तर एक अंतर्राष्ट्रीय नाम बन गया है, ब्रांड बन गया है। यहाँ एक मॉडल बना है मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट का, ये एशिया का सबसे बड़ा मिलेट प्रोसेसिंग प्लांट है।
और इसमें विजन देखिए, ये बात देखिए कि ये बहुत आधुनिक चीज है एक तरह से, क्योंकि आजकल ये बात बहुत चल रही है कि जैसे मिलेट के जो पदार्थ हैं वो सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं, पूरी दुनिया भर में लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं। और एशिया में सबसे बड़ा प्लांट कहाँ है? यहाँ बस्तर में है। कोड कोदो, कुटकी, रागी और ज्वार की खेती यहाँ पे किसानों की आय बढ़ा रही है। बस्तर एक पर्यटन स्थल बन गया है जहाँ देश भर से लोग आते हैं आपकी प्रकृति की सुंदरता को देखने के लिए। बहुत लोगों को रोजगार मिला, आपकी संस्कृति, आपकी हुनर, आपकी कला को बढ़ावा मिला है और उसको बदलने की कोई कोशिश नहीं कर रहा है। आप पर कोई अपनी संस्कृति को ठोसने की कोई कोशिश नहीं कर रहा है। आप ही की संस्कृति को आगे बढ़ाया जा रहा है। साठ से ज्यादा वन उपज आज समर्थन मूल्य पर खरीदे जा रहे हैं। देश में कुल वन उपज जितने भी हैं उनमें सबसे ज्यादा योगदान छत्तीसगढ़ से है। लखनपुरी, चरामा में रोजगार बनाने के लिए औद्योगिक क्षेत्र विकसित किए गए हैं। तो इतना सारा काम आपके क्षेत्र में हो रहा है। भाजपा के राज में क्या था, मेरे से अच्छी तरह आप जानते हैं। हिंसा का राज था, लोग यहाँ आने से डरते थे। निर्दोष आदिवासी भाई बहनों को जेल में डाल दिया जाता था। हर तरफ हिंसा, भय और उत्पीड़न था। आज congress की सरकार ने खूब परिश्रम करके पांच सालों के अंदर अंदर आपको उस हिंसा की जाल से निकाला है और आपको
घुटना, कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्द, डॉक्टर ऑर्थो आपको देता है दर्द से पूरी आजादी। ये कोई टेम्पररी पेन किलर नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
जो खबर आप देखना चाहते हैं वो छूट जाए हो नहीं सकता। वो बात जो आप समझना चाहते हैं रह जाए।
इसी तरह से आपका भरोसा है, क्योंकि उन्होंने गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए, आदिवासियों के लिए, भाई बहनों के लिए इतना काम करके आपको दिखाया है। आप जानते हैं कि गांव में मनरेगा लाने वाली भी congress पार्टी थी।
और ये आपका सौभाग्य है कि congress की सरकार है आपके प्रदेश में, तो इन चीजों पर रोक नहीं है। कल मैं मध्य प्रदेश में थी और मुझे बताया गया कि मध्य प्रदेश में पंचायतों की जो सत्ता है, पंचायतों को जो पैसा मिलता है, उसमें काफी रोक आया है, काफी कम हो चुका है और काफी पंचायतों की शक्ति को कमी कम किया गया है। तो यहाँ congress की सरकार है, आपको मजबूत बनाने का काम किया जाता है। हर फैसला आपकी मजबूती के लिए लिया जाता है। आज आपके प्रदेश की चर्चा पूरे देश भर में है। सब छत्तीसगढ़ की तरफ देखते हैं कि कितना काम यहाँ हो रहा है और कितनी तेजी से आप विकसित हो रहे हैं। आपका मान सम्मान देश दुनिया में बढ़ाया गया है। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि यहाँ विकास हर गांव में हो रहा है, किसान मजबूत हो रहा है, यहाँ का किसान खुश है। बाकी प्रदेशों में हम जाते हैं तो दुखी हैं किसान, त्रस्त हैं, परेशान हैं। यहाँ आते हैं तो किसान खुश हैं। और जितने भी ये कार्य हो रहे हैं, सबसे बड़ी बात तो ये है और खुशी की बात ये है कि ये स्थानीय निकायों के माध्यम से लागू हो रहे हैं। इसमें धरातल और लोकतंत्र मजबूत हो रहा है। आम जनता के हाथ शक्ति में हाथों में शक्ति दी जा रही है और सत्ता आपके हाथों में रहेगी। जबकि पूरे देश भर में जहां जहां भाजपा की सरकारें हैं वहां ऐसा नहीं है। वहां पंचायतों का वित्तीय अधिकार भी कम हो रहा है। मौजूदा छत्तीस सरकार ने पेसा कानून पास करके पंचायत प्रतिनिधियों को और भी मजबूत बनाया। ये आप सब अच्छी तरह से जानते हैं। आज यहाँ स्थानीय निकायों के लिए अरबों रुपए का विकास कार्यों का भूमि पूजन और लोकार्पण किया गया है। आप सबको गर्व होना चाहिए कि ये सारा काम आपके प्रदेश में हो रहा है और आप ही के जरिए हो रहा है। देखिए, पंचायत प्रतिनिधियों को वित्तीय अधिकार देकर congress ने ये साबित किया है कि असली लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है, कि किसी दूर किसी कमरे में बैठे आपके लिए कोई अधिकारी निर्णय नहीं ले रहा है, आप खुद अपने लिए सही निर्णय ले रहे हैं। भाजपा ने क्या किया, इसका एकदम विपरीत किया है। हमारे प्रधानमंत्री जी को देखिए, जैसे बघेल जी ने कहा, देश की सारी संपत्ति अपने अरबपति मित्रों को दे दी।
लाखों करोड़ों के इनके कर्ज माफ कर लिए। जब किसानों को के कर्ज को माफ करने की बात उठती है तो कहते हैं कि पैसा नहीं है। यहाँ छत्तीसगढ़ में congress की सरकार ने कर्ज माफ करने का काम चौबीस घंटों के अंदर अंदर किया। इन्होंने क्या किया? प्रधानमंत्री जी अपने लिए दो दो हवाई जहाज खरीदते हैं, आठ हजार करोड़ का एक हवाई जहाज अपने लिए। सुन लीजिए, बीस हजार करोड़ का नया संसद बनाते हैं, जबकि एक अच्छा खासा संसद हमारे देश में है। सत्ताईस हजार करोड़ का एक यशोभूमि नया बड़ा हॉल बनता है, सत्ताईस हजार करोड़ का। और जब ओ पी एस की बात होती है, पेंशन की बात होती है, आप सरकारी कर्मचारी हैं या खड़े हैं, जब आपके पेंशन की बात होती है तो क्या जवाब देते हैं? कहते हैं कि पैसा नहीं है। तो अपनी शान बढ़ाने के लिए, अपनी आन बान शान बढ़ाने के लिए, बड़ी बड़ी इमारतों को बनाने के लिए पैसा है, अपने उद्योगपति दोस्तों के कर्ज माफ करने के लिए पैसा है, अपने देश की संपत्ति को अपने उद्योगपति दोस्त दोस्तों को सौंप सकते हैं, लेकिन आपका पेंशन नहीं दे सकते जो आपकी मांग है। आज छत्तीसगढ़ की सरकार आपको पुराना पेंशन दे रही है, क्योंकि जब नियत सही होती है तो जो जनता के लिए अच्छा होता है वो सरकार करती है। देश का किसान आज मात्र सत्ताईस रुपए एक दिन में कमाता है। सुन लीजिए, आप यहाँ किसान बैठे हैं, यहाँ आपकी सरकार आपकी सहायता करती है, बिजली, पानी, सुविधाएं आपको मिलती हैं। देश भर में किसानों को मजबूत करने के बजाय किसानों की कमर तोड़ी गई है। आज देश भर में किसान एक दिन में सत्ताईस रुपए कमाता है। और अडानी जी, जिसका जिक्र आपने किया, बड़े बड़े उद्योगपति कितना कमाते हैं बताओ? सोलह सौ करोड़ रुपए एक दिन में एक आदमी कमा रहा है। सोलह सौ करोड़ रुपए एक दिन में वो कमा रहा है। सत्ताईस रुपए आप कमा रहे हैं। आपकी संपत्ति उसको दी जाती है, जब आपका नंबर आता है तो कहते हैं पैसा नहीं है। ये सरकार चल रही है इस देश में। आप क्या अपने प्रदेश में भी ऐसा ऐसी सरकार चाहते हैं? क्या आप अपने प्रदेश में एक ऐसे मुख्यमंत्री को लाएंगे जो सबसे पहले अपने लिए सारी संपत्ति बटोरने का काम करेगा और आपके हाथों में कुछ नहीं देगा?
भाजपा की सरकारें जो हैं अमीरों के लिए चलती हैं, इसमें गरीब के लिए, मिडिल क्लास के लिए कोई सोच नहीं है। चाहे पेंशन की बात करें, चाहे आप जाति जनगणना की बात करें, मौन हो जाते हैं, कुछ कहते नहीं हैं। आपका ध्यान इधर उधर भटकाने की कोशिश करते हैं। कभी धर्म की बात करेंगे, कभी कोई और बात उठाएंगे जिससे आपके जज्बात जुड़े हैं। लेकिन जब सही बात आती है, जिससे आपके अधिकार बनेंगे, जिससे आप मजबूत बनेंगे, तो मौन हो जाते हैं। इनसे पूछिए क्यों नहीं कर रहे हैं जाति जनगणना। आज मैं यहाँ खड़े हुए घोषणा करना चाहती हूं, बघेल जी से मैंने बात की है, अगर हमारी सरकार दोबारा छत्तीसगढ़ में आएगी तो बिहार की तरह यहां भी जाति जनगणना कराई रहेगा। बिहार में आपने देखा है, बिहार में बिहार में आंकड़े आपने देखे हैं, चौरासी प्रतिशत चौरासी प्रतिशत O B C, S C, S T के लोग हैं। मैं आपसे आज पूछना चाहती हूं कि बड़े बड़े पोस्ट में, बड़े बड़े अधिकारियों के जहां जहां सत्ता है, वहां क्या चौरासी प्रतिशत O B C, S C, S T के लोग हैं? जवाब दीजिए, हैं? क्या उनका अधिकार नहीं है? तो जाति जनगणना क्यों नहीं हो सकती? होनी चाहिए। देखिए, जब आपकी काम की बात होती है ये लोग मौन हो जाते हैं, या फिर जैसे मैंने कहा आपका ध्यान कहीं और भटकाने की कोशिश करते हैं। इन्होंने जितनी महंगाई इस देश में बढ़ाई है, वो मेरी बहनें जो यहाँ बैठी हैं वो बहुत अच्छी तरह समझती हैं, क्योंकि पूरे समाज परिवार का बोझ उठाती हैं। आप चाहती हैं कि आपके बच्चे बड़े हों, पढ़े लिखें। जब आप स्कूल की फीस भरने जाती हैं कितनी मुश्किल होती है आपके लिए। जब आपको उनकी वर्दी खरीदनी पड़ती है, उनकी किताबें खरीदनी पड़ती हैं, उनके लिए कोई नए कपड़े लेने पड़ते हैं, जूते लेने पड़ते हैं, सब पे जी एस टी टैक्स लग जाता है। सब पे केंद्र सरकार ने टैक्स लगाया है और उसका दाम बढ़ा दिया है। टैक्स आप दे रहे हैं और मौज उनके उद्योगपति दोस्त कर रहे हैं। हर चीज पे टैक्स लग रहा है, कपड़ों पे, बर्तनों पे। जो आप जाके आप सब्जियां खरीदते हैं वो भी महंगी हो गई हैं, तेल महंगी हो गई है, गैस के सिलेंडर को देखिए। इनका कहना है कि हम राशन आपको मुफ्त दे रहे हैं, लेकिन मैं इनकी राज बताती हूं आपको आज।
congress की सरकार में आपको साठ रुपए का राशन मिलता था कि नहीं मिलता था? आपको याद है? आपको साठ रुपए देने पड़ते थे, आपको राशन मिलता था। उस समय किसी को याद है कि सिलेंडर का क्या दाम था? चार सौ पच्चीस रुपए था। चार सौ पच्चीस रुपए का सिलेंडर था, साठ रुपए का आपको राशन मिलता था। तो चार सौ पचासी रुपए में आपको राशन भी मिल जाता था, आपको सिलेंडर भी मिल जाता था। ये सही है कि नहीं बहने? सही है। अब इन्होंने कह दिया कि हम राशन मुफ्त दे रहे हैं, बहुत अच्छा। सिलेंडर कितने का दे रहे हैं? ग्यारह सौ पच्चीस रुपए से बारह सौ रुपए में। समझ रहे हैं आप कि आपके साथ कितना बड़ा धोखा हो रहा है? आपको कहा जा रहा है कि आपको राशन मुफ्त मिल रहा है, लेकिन जितना राशन का दाम पहली सरकार को आप जितना राशन के लिए देते थे उससे कहीं ज्यादा सिलेंडर का है। तो जहां आपको चार सौ पचासी रुपए में दोनों चीजें मिल जाती थी, आज ग्यारह सौ पच्चीस रुपए में एक सिलेंडर मिल रहा है। कौन खरीदेगा? अरे इनके उद्योगपति दोस्त आपके घर आके आपके लिए सिलेंडर खरीदेंगे? जहां जहां रोजगार का मौका था इन्होंने खत्म कर दिया। नौकरियां मिलती थी, रोजगार मिलता था पी एस यू से। इसीलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो नजरिया था उस समय कि बड़े बड़े पी एस यू बनाए ताकि जनता को रोजगार मिले, आज वो पी एस यू बिक गए हैं, निजी बन गए हैं। उसमें ना आरक्षण मिलेगा और ना रोजगार मिलेगा। आपको खेती किसानी से रोजगार मिलते थे और पूरे देश भर में किसान को इतना कमजोर बना दिया है कि वो बेचारा कमा नहीं पा रहा है। डीजल में जी एस टी, पेट्रोल में जी एस टी, खाद महंगी, सब चीज महंगा, गुजारा नहीं हो रहा किसानों का। और तीसरी जगह जहां से रोजगार बनते थे, छोटे छोटे उद्योग, जैसे आप दुकान, छोटी राशन की दुकानें, छोटे उद्योग जो हर जगह, हर जिले में, हर छोटे छोटे शहर में होते थे, नोटबंदी को लेकर, जी एस टी के को लेकर वो भी बंद हो रहे हैं सारे। तो रोजगार देंगे कहां से ये लोग? इनको कोई दिलचस्पी नहीं है आपकी भलाई में। ये सिर्फ चाहते हैं कि सारी देश की संपत्ति इनके बड़े बड़े उद्योगपति दोस्तों को मिल जाए, ताकि उनके जरिए उनकी पार्टी में डाला जाए और चुनाव पे चुनाव पे वो पैसे फेंक फेंक के चुनाव जीत सके। ये उनका मकसद है, सत्ता में रहना। और जो नेता सिर्फ सत्ता में रहना चाहता है और वो ये नहीं समझता कि सत्ता देने वाली पब्लिक है, तो वो नेता पब्लिक की भलाई कभी नहीं कर सकता।
आज बघेल जी ने कहा कि यहाँ पे प्रधानमंत्री जी आकर कहते हैं कि अगर देश भर में धान खरीदी का सबसे ज्यादा यहाँ पे दाम मिलता है तो उनकी बदौलत है। अब बताइए, ये जब प्रदेश सरकार काम करती है तो उसका श्रेय भी लेना चाहते हैं, इससे उनकी नीयत दिखती है। मैं उत्तर प्रदेश से आती हूं, मैं इनसे पूछना चाहती हूं, बनारस में धान खरीद का क्या दाम है? बनारस तो इन्हीं की जगह है, वहीं से चुनाव लड़ते हैं, क्या वहां पे दे रहे हैं जितना यहाँ छत्तीसगढ़ में मिल रहा है आपको धान के लिए? मैं पूछना चाहती हूं कि उत्तर प्रदेश में बारह सौ चौदह सौ का दाम क्यों मिल रहा है फिर? अगर आप ही देने वाले हैं तो सबसे पहले तो अपनी जगह दीजिए ना बनारस में। जगह जगह जाके प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि मेरा गारंटी, मोदी का गारंटी, और दुनिया क्या कहे, क्या कहे दुनिया इस मोदी जी के गारंटी का कि जब आपने पंद्रह लाख का गारंटी दिया था, हमारे खाते तो आज तक खाली हैं। ये आपका गारंटी क्या है? आपने कहा था कि आप करोड़ों रोजगार देंगे, क्या हुआ? तमाम नौजवान बेरोजगार खड़े हैं आपके केंद्र सरकार में, इतने पद खाली हैं, आपने भरे ही नहीं। कहां गई आपकी गारंटी? कौन सी खोखली गारंटी है? आपने कहा था बेरोजगारी को मिटाएंगे, आज पैंतालीस साल में सबसे ज्यादा बेरोजगारी हमारे देश में आपकी बदौलत है। जब आपसे सवाल पूछे जाते हैं तब आप कोई नई गारंटी निकाल देते हैं। ये ऐसी बात है कि आप जब दुकान में जाते हैं और कुछ खरीदते हैं, दुकानदार आपको चाइना माल दे देता है, कहता है कि इसकी दस साल की गारंटी है, घर जाते हो दस दिन में टूट जाता है। यही है खोखली गारंटी मोदी जी की, कोई गारंटी नहीं है। ये जो भरोसा लिखा है ना, ये भरोसा टूट गया है इनमें। पूरा देश देख रहा है, आपका प्रदेश देख रहा है, देश देख रहा है कि जो मुंह से निकलता है वो जमीन पे काम कभी उतरता नहीं है इनका। कुछ कुछ कहते रहते हैं, लेकिन जब कार्य करने का काम होता है, विकास करने का काम होता है, तो क्या होता है? बड़ी बड़ी इमारतें बनती हैं, नया संसद बन रहा है बीस हजार करोड़ का, हॉल बन रहे हैं सत्ताईस हजार करोड़ के, लेकिन आपका विकास नहीं हो रहा है।
आपके पैसे, आपकी संपत्ति आपसे छीनी जा रही है, गरीबों से छीन कर अमीरों को दी जा रही है, बड़े बड़े उद्योगपतियों को सींचा जा रहा है और ये आपकी संपत्ति है। इसलिए आज यहाँ खड़े होकर मैं आपसे कहना चाहती हूं कि एकदम जागरूक बन जाओ। यहाँ जो प्रदेश में सरकार चली है उसने आपके लिए काम किया है और सबसे बड़ा काम जो किया है congress की सरकार ने, वो आपकी संपत्ति दोबारा आपके हाथों में डालने का काम किया है। आपसे छीना नहीं है, जो आपका अधिकार था वो आपको वापस दिया है, जो आपकी संपत्ति है वो आपके हाथों में डाली है। पांच सालों में लगभग दो लाख करोड़ रुपए जनता के हाथों में गए हैं छत्तीसगढ़ में। यहाँ के चालीस लाख लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं पांच सालों में। गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ के नारे के साथ किसानों, गरीबों, आदिवासियों और छत्तीसगढ़ महतारी को मजबूत करने के लिए योजनाएं बनी हैं। गोठान समितियों से लाखों को रोजगार मिला है। यहाँ आप भी जब खत्म करेंगे जाके देखिए, गर्व होता है इस काम को देखकर। जहां जितने भी उत्तर भारत में इतनी बड़ी समस्या बन गई है आवारा पशुओं की, उत्तर प्रदेश की हूं मैंने आपसे कहा, वहां आप देखिए, जहां देखेंगे वहां आवारा पशु खेती खा रही है। महिलाएं परेशान हैं, रात भर उनके पतियों को खेती में बैठना पड़ता है, निगरानी करनी, करनी पड़ती है और दिन भर वो जाती है कि किसी न किसी तरह से खेती बच जाए। लेकिन सरकार ने इस समस्या को हल करने के लिए कुछ नहीं किया। यहाँ छत्तीसगढ़ में मैं गर्व से कहना चाहती हूँ कि जो गोठान योजना है उससे ये समस्या हल भी हुई है और इससे आपकी प्रगति भी हुई है और आपको रोजगार मिले हैं, आपकी कमाई हुई है। वहां खड़ी हुई मेरी बहनें खुशी से खिलखिला रही हैं। मैंने जब उनसे पूछा खुश हो, मुस्कुरा के कहीं खुश है, कितना कमाया है? हमारे समूह ने एक लाख कमाया है। गर्व से कह रही हैं। अब इनको कौन दबाएगा? आगे बढ़ना शुरू हो गया है, विकसित होना शुरू हो गया है। तो यही चाहते हैं आप प्रदेश की सरकार से। खेती में देखिए, जैसे मैंने कहा, देश भर में किसान त्रस्त है, परेशान है, लेकिन यहाँ पे किसान खुश क्यों है? उसका कर्ज माफ किया गया, उसको सुविधाएं दी गई, धान के खरीद के, के जो दाम है सबसे ज्यादा है, तो खुश क्यों नहीं होगा? ये एकमात्र प्रदेश है पूरे देश में जहां लोग किसानी का काम करना चाह रहे हैं, नए रोजगार बन रहे हैं इसके द्वारा।
जैसे मैंने पहले कहा, आपकी जो उपज है, गन्ना, मक्का, कोदो, कुटकी, रागी, तिलहन, इन सब की किसानी के लिए आपको अतिरिक्त अतिरिक्त लाभ मिलता है। गाय, गांव, गोठान द्वारा किसानों की मदद हो रही है। प्रदेश में जितना संसाधन है, जितना धन है, सारा किसान, महिलाओं, आदिवासियों और दलितों के हाथों में दिया जा रहा है। आपके।